हेलो बच्चों education access में आपका स्वागत है आज हम लोग NCRT का exercise 14.1 का question 3 देखेंगे जो के miss frequency वाला सवाल है मतलब अग्यात बारंबारता की राशी ग्यात करनी है क्या कह रहा है इस प्रश्ण में निमलिखित बंटन एक मुहले के बच्चों के दैनिक जेव खर्च इदर साता है माध जेव खर्च मतलब मीन दिया गया है 18 रुपया है लुप्त frequency ग्यात कीजिए मतलब यह जो बारंबारता लुप्त है इसका मान ग्यात कीजिए ठीक है तो यहां पर जो वर्ग अंतराल दे रखाय प्रश्ण में उसे यहां लिख लिए और उसके सामने परतियक वर्ग अंतराल का frequency मतलब बारंबारता भी लिख लिए है अब X तो X क्या यहां पर तो X है चिन जिसे मीड वैल्यू कहते है तो वर्ग चिन बडाबर क्या होता है तो आपको मालूम है वर्ग चिन बडाबर होता है L1 प्लस L2 भागा 2 मतलब नेमनिस सीमा और उच्छ सीमा दोनों का जोड फिर भागा 2 मिंस 11 पलस 13 कितना हो जाएगा 24 भागा 2 तो कितना जाएगा 12 फ बडाबर कितना हो जाएगा 16 उसी तरीके से आप करते जाएगे यह जाएगा 18 यह जाएगा 20 यह जाएगा 22 ठीक है और यह जाएगा 24 दोनों को जोडिये तो हो जाएगा 48 और 48 को 2 से भाग करना है तो 24 आ जाएगा ठीक है fx का fx बोले तो f into x मतलब frequency और mid value x को गुणा कर दीजिए तो fx का माहन आ जाएगा ठीक है तो 12 सत्य 84 ठीक है और 14, 15, 14, 16, 84 यह भी 84 हो जाएगा ठीक है 16 नमा यह हो जाएगा 144 फिर 18 गुने 13 कितना हो जाएगा 18 यह 54 हाथ मेरा पांच 18 का ठाड़ा पांच तरीस ओके और 20 गुना f बराबर 20 f इसको थुरह साइड करके लिख लीजिए क्योंकि यह अलग अलग जाती का है यह सब सजातिय पद है यह अलग जाती का है ठीक और 22 पंच एक सो दस ओके समझे मैं यह बात और 24 गुना 4 कर देजिए कितना हो जाएगा प्रन दो माद बराबर प्रमुला सिगमा fx बता सिगमा f तो fx जोड कर लेते हैं यह अफ जड़ी है सिगमा सिगमा क किससले तो सम के लिए जोड के living like का प्रियोग करते हैं तो सबको जड देना यह अलग जाती तिकहा तो इससे छोड़ दीजियें बागी सब को आप अड़ कर लिजी चार चार आठ चार वाराएंच चार सोलह सोलह चाल चार चार बीस बीस एक तैस वास तैस एक चोविस और चार को जाएगा एक साथ, ठीक है, 752 आ गया, कितना गया, 752 और यह जो 20 F दिख रहा है, इससे आप अलग से आप उतार दीजिए, ओके, उसी तरीके से सिगमा F भी तो चाहिए, इसे भी एड़ कर लेते हैं, सिगमा भोलेते हैं, जोड एफ, मरावर कितना, सभी को एड़ कर लेजिए, मगर F क ठीक है, इसको आप रहने दीजिए, बाकी सब को जोड लेजिए, तो कितना हो जाएगा, 7 और 6 हो जाएगा, 13, 13, 13, 26, 29 हो जाएगा, 35 और 35, 44, 44, 44 और यह F को पलस F लिख लिख लिजिए, यह अलग पद के, अलग पद है, विजाती है, ठीक, चलिए, आम लोग बनाते हैं, लिखेंगे, चुकी, माँद बराबर क्या होता है formula, माँद बराबर, sigma Fx, sigma F, बिल्कुल उसी तरीक Comanche, जैसे माँद ग्याद करते हैं, बिल्कुल वही formula, बिल्कुल वही format, किसके लिए, अज्यात बारückenबारता ग्याद करने के लिए हम लोग यूज करते हैं ठीक है अब माद की जगा पर माद का मान बैठा दीजिए क्योंकि सब प्रशन में दिया हुआ है कि माद जेब खर्च 18 रुपिया इट मिल्स माद का वैल्यू कितना है 18 रुपिया सिल मां था सीमा एक स्था कितना आगया 752 प्लस 20 घिंगा अब अब बड्रा मेंly सिल मैं सिक्मा कंद 44 प्लस्-ठाय यहां नीचे कोछ नहीं तो एक लावन है क्या कर देंगे इसको? क्रॉस गुना कर देंगे, ठीक है, इसको यहां ले आता हूं, इसको यहां, तो कितना हो जाएगा? 752 को एक से गुना किजएगा, तो 752 ही रह जाएगा, पलस फिर 20 को F से गुना करेंगे, तो कितना हो जाएगा? 20 F, एक का 20 F, ओके? बराबर, अब 18 को एक बार 44 से, और 18 को एक बार F से गुना किजए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब 18 को F से गुना करेंगे, तो पलस 18 F, ओके? और यह दोनों एक जाती का है, एक साथ कर देंगे, 20 F, और 18 F इधर आ जाएगा, राइट लेफ्ट तो माइनस 18, साइन बदल जाएगा, बर 792 और 752 लेफ्ट टू राइट जाएगा, तो इसका भी साइन बदल जाएगा, पलस है तो माइनस में हो जाएगा, ओके? 20 F में से 18 गया तो 2 F बराबर, 792 से 752 गया तो 40, और F is equal to 40, गुना में 2 है तो बट्टा में आ जाएगा, 21 का 2, 2 दूना 4, 20, तो हमें Miss Frequency का मान कितना आया, 20, answer, okay, मतलब ये जो बारंबार ता लूप थी, कितना था वो, 20, okay,